नमस्कार जी, ये है दोपहर का टाइम हो रहा है। दोपहर का क्या दस, सवा दस बज रहे हैं और काम जल्दी ख़त्म हो गया है आज, क्योंकि आज सैली गई थी कॉलेज तो सुबह ही जल्दी जल्दी उसको लंच दिया है बना के तो सभी ने जल्दी कर लिया था आज। तो सुबह जल्दी किया है लंच, सॉरी ब्रेकफास्ट तो लंच भी जल्दी होगा, भूख जल्दी लग पड़ेगी बच्चों को तो मैं खाने की तैयारी लग करूँगी अभी। अभी करूँगी, तब जाके कहीं साढ़े दस या पौने ग्यारह बज रहे हैं, तब बारह एक बजे तक बन जाएगा खाना, कंप्लीट हो जाएगा। तो पूछती हूँ मैं बच्चा पार्टी से क्या बनाएँ, क्योंकि आजकल उनकी फरमाइश ही चल रही हैं, बच्चों की छुट्टियाँ पड़ रही हैं।
खैर, जो भी है बच्चों की फरमाइशें जान के सबकी मैं लग गई हूँ। इधर बैक साइड में जहाँ पे वॉशिंग मशीन रखी हुई है, कपड़े धोते हैं, वहाँ पे कर रही हूँ मैं चूल्हा सेट। और चूल्हा देख के तो आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा लगभग थोड़ा थोड़ा कि क्या बनने वाला है। चूल्हे पे हम अधिकतर क्या बनाते हैं, कढ़ी बनाते हैं, क्योंकि कढ़ी अगर अच्छे से पके ना तो कढ़ी अच्छी बनती नहीं मतलब टेस्ट नहीं आता उसमें अच्छा सा। और हम गैस पे बनाते हैं तो अपने आप में थोड़ी कंजूसी कर देते हैं, क्योंकि पता है गैस इतनी महँगी हो रखी है तो हम इसको इतना अच्छे से पकाते नहीं हैं। और चूल्हे पे तो टेंशन फ्री है, कितना ही पकाओ अच्छे से। और जी बस मैंने ये नीचे जो चूल्हा है उसके नीचे ये ईंटें वगैरह सेट कर ली थी और साइडों में रख लिए थे, वो दिया रख लिया था, दिए रखे थे पुराने छोटे छोटे वो उसको अच्छे से सेट कर लिया जिससे ऊँचा नीचे हो के ये कभी गिरे ना। और ये जो लकड़ियाँ वगैरह हैं वो यहीं पे रखी हुई थी। तो जी बस आग जलाने से पहले मैं ये तैयार कर लेती हूँ। और बच्चों ने फरमाइश की है पकौड़े वाली कढ़ी बनाओ, वैसी आलू डाल के नहीं बनानी, पकौड़े वाली बनाओ। और सही में आपको बताऊँ, आलू थे भी नहीं, वरना मैं दोनों डाल देती, क्योंकि आलू भी अच्छे लगते हैं बच्चों को। तो आलू थे नहीं, इसलिए मैं यही करने लग गई। तो जी मैंने इसमें नमक और हल्का सा नमक और हल्की सी मिर्च डाल ली है। और ये मैंने इधर तैयार करके उधर रख दिया है साइड में। और अब आ गई है कढ़ी घोलने की बारी। और ये जो है हरी मिर्च हरी मिर्च हमारे ऊपर छत पे लगती है, वहाँ से नहीं लेके आते हम सब्ज़ी सब्ज़ी मंडी से। और जब ज़रूरत होती है बस ऊपर से ही तोड़ के ले आते हैं, फ्रेश फ्रेश, ताज़ा ताज़ा। और ये मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर ली थी और अब डाल रही हूँ मैं इसमें बेसन। और दही है कि है ये, जो मैं मतलब कढ़ी बना रही हूँ, दही है, कुछ जमाई हुई थी घर पे ही। और कुछ अनमोल को बोल के मैं मार्केट से सॉरी, यहीं पे पास में ही एक शॉप है, वहाँ से ले आया था अनमोल। तो जी बस वो मैंने इसलिए खोल के रख दी थी क्योंकि चूल्हे अब चलाते हैं जब तो आँच इतनी तेज़ होती है कि जल्दी जल्दी हो जाता है, गैस पे तो इतना नहीं होता, तो इसलिए मैंने पहले ही तैयार करके रख दिया था, ये आग बाद में जलाई थी। तो जी बस ये पकौड़ी हैं जो बनने लग रही हैं। और अनमोल ने बोला था मौसी ज़्यादा सी बनाना पकौड़ी, मैं कहा ठीक है, इतनी भी ज़्यादा नहीं बनाऊँगी कि तुम छक छक के खाओ, एक एक दो दो खा ही लोगे। तो जी इधर और आग भी बहुत मुश्किल से जली है ये, क्योंकि अगर छोटी छोटी लकड़ियाँ होती हैं तो वो जल्दी आग पकड़ लेती हैं। और ये देखो काफ़ी मोटी मोटी लकड़ियाँ हैं, इनको आग पकड़ने में टाइम लगता है। मैंने पोलोथीन वगैरह डाल ली थी इसमें, दो चार डाल ली थी पर वो नहीं जली। फिर पेपर वगैरह लाई, कागज़ वगैरह रखे थे, उनको डाला, तब जाके कहीं आग जली है। बस एक बार आग जल जाए तो अब पकड़ ली है इन्होंने आग, तो अब तो बुझने वाली है नहीं। अगर बुझ भी गई तो मेरी तो शामत ही आ जाएगी, क्योंकि यहाँ पे फूकनी वगैरह तो है नहीं। तो जी बस पकौड़ियाँ बन गई थी, वो उधर रख दिया मैंने साइड में, और अब लगी हूँ मैं तड़का लगाने। मैंने इसमें डाला है मेथी और ये क्या बोलते हैं इसको, लाल मिर्च डाल ली है सबूती तोड़ के, और ये तड़का, ये प्याज और लहसुन। लहसुन तो ज़रूरी होती है कढ़ी में, लहसुन के बिना तो अच्छी नहीं लगती कढ़ी। ज़्यादा सारी लहसुन छिली हुई थी मैंने, कट की हुई थी। और जी बस तड़का देखो लगभग होने ही वाला है। चूल्हे का यही तो फ़ायदा है, झट से हो जाती है। बस यहाँ पे मौसम थोड़ा ख़राब सा हो रहा है, मुझे ये टेंशन हो रही है कभी बारिश ना आ जाए। और हवा चल रही है इधर बैक साइड में, ठंडी ठंडी हवा लग रही है इधर, और धुआँ है जो मेरे ऊपर ही आ रहा है। जी बस तड़का हो गया था, मैंने इसमें वो सॉरी हल्दी और नमक इसमें तड़के में ही डाल दिया है, भून दी है मतलब, इससे अच्छा कलर आ जाता है। और जी ये देखो लग गया है बस तड़का। देखो ये जो <laughs> दिखाई देता है ऊपर ये तड़का, ब्लैक ब्लैक सा, ब्राउन ब्राउन सा, ये बड़ा अच्छा लगता है मुझे। तो जी लग गया है तड़का। और जो सारे बर्तन थे वो जो पकौड़ी बनाई थी वो भी मैंने अच्छे से धो धा के इसमें डाल दिए हैं। और ये अनमोल आ गया है टेस्ट करने के लिए, और अभी भी कह रहा है मौसी इतनी सी बनाई पकौड़ी, मैं कहा एक दो दो खाने के लिए है बस ये, ये नहीं कि तुम पेट भर के खाओगे। और मैंने इसको सामान पकड़ा दिया था। और जी अब कढ़ी मतलब पक गई है अच्छी खासी, तो मैं इसमें ये डाल रही हूँ पकौड़ियाँ। ये नहीं कि कम है पकौड़ियाँ, उनको भी दे दी थी सबको, एक एक दो दो दे दी थी।
और जी कढ़ी बन गई है, पक्के तैयार हो गई है। मैंने इसमें रिता दी इसको कढ़ाई में से, कढ़ाई में अच्छी नहीं लगती रखी हुई। और इधर चावल भी बन गए। अब बच्चों को खाना देना स्टार्ट, और टाइम हो गया देखो सवा बज गया।
और जी बस हो गया है खाना तैयार, और लगी हूँ मैं खाना लगाने। और आटा बना के रखा हुआ, ये बोल रहे थे भूख लग रही है तो रोटी बाद में बनाऊंगी मैं इनके लिए। रोटी और कढ़ी पहले इनको दे देती हूँ। और इनकी तीनों की डाल दी है मैंने, अनमोल, आयु और अंशु। और ये तो है नहीं कि हम ऐसे ही खाएंगे, अब उसमें कटोरी अलग दो डाल के तो हम तो देसी तरीके से खाते हैं, कढ़ी के साथ ही, सॉरी चावलों के साथ ही मैंने कढ़ी डाल दी है। और ये देखो खाने लगे हैं, अच्छी लग रही है बच्चों को, ज़्यादा ज़्यादा बोल रहे हैं कि पकौड़ी डाल लो। तो जी बस आप कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसी लगी। Bye bye.